दोस्तो जिस वीरियों को तुम वीरिय समझ रहे हो असल में वो पानी है अगर विश्वास नहीं है तो एक बर अपने वीरिय को चेक करवा के देख लेना वीरिय किसे बोलते हैं या भी तुमें मालूम नहीं है क्योंकि तुमारे वीरिय में 80% से ज़्यादा पानी है और इसा कहा गया है कि अगर एक सरीर में 100% प्योर वीरिय की मात्रा हो तो एक ओरत हो सादमी के साथ पूरी राद गुजार सकती है सिर्प उस दो गुंद पे एक ओरत के लिए उसका सबसे बड़ा हतियार होता है उसके खुपसूर्ती और एक मर्द के लिए उसके सबसे बड़ी ताकत होती है उसके मर्दानगी पर आज के इस मोडन जवाने में कई सारी गंदी आदितों के वज़े से हमारे नोजवान दोस्त अपने मर्दान के खोब एड़ते हैं और फिर साधी के बाद उनकी जिंदगी नरक सभी ज्यादा बत्तर हो जाती है वीडियो को सुरू करने से पेले मैं तुमें बता दू कि तुम जवान हो तुम ब्रह्माचारी हो तुम साधी सुधा हो या किसी भी उमर के हो ये वीडियो हर एक मर्द के लिए क्योंकि इस वीडियो के 7-8 मिनिट तुमारी सरीर की उर्जाओ को पुरी तरह से बदलेंगे गेम्स और इस्पोर्ट से खेल के अपना समय बिताता था। आप यकिन नहीं मानोगे पर जो बड़ा भाहिता रमेश उसने सिर्पे 21 दिनों के अंदर मेथुन के आदत को इतना अपना लिया कि उसे एक दिन आचानक से चक्कर आने लग गये। तो किसी काम का नहीं था। और आजकल तो तुम्हें पताई कि अगर तुम्हा आज की दुनिया में पेसे नहीं कमाओगे तो चलेगा। पर अगर साधी के बाद बच्चा नहीं हुआ तो तुम्हे धबा लगाया जाएगा जिसे कहते हैं ना मर्द। रमेश को लोगों ने बह आए रखना है तो आब आगे का वीडियो बड़े ध्यान से देखना क्यूंकि आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं जिसे खाने के बाद ना कि तुम अपनी मरदान की रीकवर कर पाओगे बलकि तुम्हें में लेवल पे भी तुमा तुम क्या हर बार आयूर्वेदिक जड़ी भूटिया बताते रहते हो पर सिर्फ सुनो तुम क्यूंकि पिछले एक महिने से रिसर्च कर रहा हूं सिर्फ तुम लोगों के लिए आयूर्वेद के हिसाब से आरंडी के पत्तों के कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं खु से तुमारे वीर्य गाड़ा होता है लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज तुम्हें बता देना चाहता हूं काफी सारे लोग सिर्फ वीर्य बढ़ाने पर फोकस करते हैं लेकिन क्या होगा अगर तुमारे सरीर में वीर्य सही है लेकिन उस वीर्य की हेल्थ खराब है इसलिए मैं दो चम्मस सहद मिला के रोजाना सुबह खाली पेट पीना है सिर्प दो हपतों तो ये ट्राय करके देखना और फिर तुम अपने वीर्य की रिपोर्ट करवा सकते हो अरंडी के पत्तों के पाउडर में सहद मिला के खाने से वीर्य गाडा और मजबूत होता है और इस लिष्ट में दुसरा नाम है लसून लसून है कैसी चीजे जो आपको साइद इंडिया के हर घर में मिल जाएगी और हमारे देश में कई सालों से खाने का जाईका बढ़ाने के लिए लसून इस्तवाल करता है लेकिन ये सिर्फ खाने का जाईका बढ़ाने के लिए नहीं है लेसुन में एलिसिन नामक कंपोंड पाया जाता है जो पुरुसों के सरीर में बलड फ्लो और बलड सर्कुलेशन को इंप्रू करता है जिससे हमारा वीर ये गाड़ा और सक्तिसाली बनता है लेकिन दोस्तों कई बार एसा होता है कि वीर ये गाड़ा होने के बाद भी वीर ये सहीं होने के बाद भी लोग अपने पार्टनर को सहीं से सेटिस्फाई नहीं कर पाते हैं उनका वीर ये जल्दी निकल जाता है और अपने नीचे वाले पार्ट के साइज को लेके दिक्कत रहती है अब ये प्रॉब्लम काफी सरे लोगों के सथ होती है पर सरम की वज़े से कोई आपन लीप बोल नहीं पाता और सही जानकारी ना होने की वज़े से बाजार से कोई भ वाले प्रोड़क्ट लेंगे तो उल्टा तुम्हें उसके साइड इफेक्ट जेलने पड़ सकते हैं अगर तुम सहीं और भरोसेमंद प्रोड़क्ट यूज करना चाहते हो तो मैं तुम्हें रेकोमेंड करूंगा नेचर मेनिया का ये लिप्ट अप मसाज ओइल ये आपको क कि सिर्फ कुछ हपतों में ये आपका पाट बहुत इस्टोंग हो जाएग इसकी रेगुलर अपने पाट के ऊपर मसाज करने से आपके प्राइवेट पार्ट में सहीं से ब्लड फ्लो करने लगता है जिससे ना कि शिर्फ आपके प्राइवेट पार्ट की साइज इंक्रीज होती है बलकि रात वाली लाइप में आपका इस्टेमिना भी बढ़ता है और रात वाली लाइप में जितनी भी प्रोब्लम्स होती है उन सब से आपको छुटकारा मिल सकता है सिर्प इस ओईल की मदद से जो लोग अपने पार्टनार को बेड़ में सही से संतुष्ट नहीं कर पाते है और वक्त से पहले ही मेदान छोड़ देता है उन्हें नेचर मेनिया का ये लिप्ट अप मसाज होई लेक बर जरूर ट्राय करना चीए इसकी कुछ बुंदों को लेके आपको मसाज करना है तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्किप्शन में दे दिया है कोमेंट सेक् अगला नाम है अनार वीर्य को बढ़ाने के लिए अनार बढ़िया घरीलू उपायों में से एक है इसकी मदद से आप घर बेटे सिर्प कुछ ही दिनों में अपने वीर्य की क्वांटिटी और क्वालेटी दोनों को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं अपने डाइट में कमजोर सरीर की वज़े से जिन्दगी में हार चुके हैं मेथुन की वज़े से कमजोर है उन्हें कुछ दिनों तक रो सोने से एक दो घंटे पेले अनार का जूस जरूर पीना चीए बस कुछ दिनों के बाद तुमारे वीर्य का काउंट बढ़ेगा और उसके मोटिलिटी भ नाम से जानते होंगे कद्दू के वीस में जिंक और ओमेगा 3 फेटी एसिट पाया जाता है जो मर्दों के नीचे वाले पार्ट में ब्लड फ्लो और ब्लड सरकुलेशन बढ़ाने का काम करता है हमारे वीर्य की संख्या हो और उसकी गुनवत्ता को बढ़ाने का ये एक बे जाता है जो हमारे नीचे वाले पार्ट में ब्लड फ्लो को बहतर करते हैं ब्लड सरकुलेशन को भी इंप्रू करते हैं अखरोड हमारे वीर्य को बहतर बनाने के सथ सत हमारे सरीर को म lavender को तेज बनाता है कुछ दिनों तक रोजाना 50 ग्राम अखरोड दीन में 2 वार खाने से हमारा वीर ये पहले से बहतर हो जाता है आप चाहे तो अखरोट को दूद के साथ भी ले सकते हैं कई बार लोग गंदी फिल्मों के इतने आदी हो जाते हैं कि फिर सही टाइम पर उनका हत्यार जवाब दे देता है एसे में तुम्हारे पास अपने पार्टनर के सामने सर्मिंदा होने के अलावा और कोई ओप्सन नहीं बचता और अगर तुम्हें ये चीज ओल्रेडी एक्स्पिरेंस कर रहे हो तो आज से ही अपनी डाइट में अखरोट सामिल कर दो अब मैं तुम्हें एक एसे फूट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो एनर्जी का सबसे वड़िया सोर्स माना जाता है और वो फूट ए केला आईरुवेट के हिसाब से केला हमारे वीरिय के लिए काफी फाइद दे मन दे ये एक एसा फूट एज इसे दिन में कभी भी खाया जा सकता है अक्सर लोग इसे सुवन आस्ते के साथ या तो फिर एकसरसाइज वगेरा करने के बाद खाना पसंद करते है क्योंकि ये एक instant energy booster माना जाता है इसमें bromelain नाम का enzyme और vitamin B मोजूद होते है जो stamina, energy और वीरिय की quantity और quality को बढ़ाने का काम करता है जो लोग regular रोज सुवा और साम को दो के लिए खाता है उन्हें वीरिय की problem का सामना कभी नहीं करना पड़ता अब list में अगला नाम है गाजर अब तक हम गाजर को सिर्फ अपने आखों की रोशनी बढ़ाने के लिए खाते आया लेकिन एक मज़े की बात बताऊं Harvard University School of Public Health के कुछ researchers ने अपनी study में पाया कि गाजर का आपके नीचे वाले पार्ट पे सबसे ज़्यादा असर होता है कोलेस के 200 students के उपर की गई इस study में सभी को अलग अलग तरह के फल और सबजिया खाने को कहा गया था और फिर उनके वीर्य को टेस्ट किया गया टेस्ट के रिजल्ट ने सब को छोका दिया रिजल्ट से पता चला कि गाजर की वज़े से वीर्य की capacity 6-8% तक बढ़ गई थी गाजर में केरोटेनेट सो होता है जिसे हमारी body vitamin A जिसे antioxidant में बदल देती है जो हमारी वीर्य को healthy रखता है पर गाजर के अंदर एसी natural quality मोजूद है जो इस problem को solve कर सकती है इसलिए अपसे अपने diet में गाजर को जरूर सामिल करना एंड लाश्ट में खजूर, खजूर एक common food है जो हमारे खाने में किसी ना किसी तरह से सामिल किया जाता है हाँ ये बात अलग है कि कई लोगों को ये पता नहीं होता कि खजूर मर्दों के लिए कितना फाइदे मन्द है खजूर में काफी सारे antioxidants, vitamins और minerals होते हैं जो हमारे वीर्य को damage होने से बचाते हैं खजूर के बारे में एक मज़े की बात बताओं तुमें कमजोर वीर्य को ताकतवर बनाने के लिए तुमें मुठी भर के खजूर खाने की जरूरत नहीं है अगर तुम दिन के सिर्फ तीन से पांच खजूर खाते हो तो भी बहुत है इसके अलवा एक regular तरीका भी है जो मैंने काफी सारे लोगों को try करते हो देखा है तो मैं सिर्फ चार से छे खजूर लेना है उसे हलके गरम दूद में डाल देना है और फिर उसे राद भर एसे ही दूद में भीगने देना है फिर सुबह उटके खाली पेट खा लेना है इस तरह जे खजूर के साथ साथ तुम्हें दूद के benefits भी मिलेंगे तो दोस्तों ये थे वो सारे food जो तुमारे वीर्य की खोईवी ताकत को वापस लाएंगे इन foods को ब्रह्मचारी भी अपने वीर्य को बढ़ाने के लिए उप्योग कर सकते हैं और साधी सुधा लोग भी वीर्य बढ़ा के अपना performance बढ़ा सकते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर करो हो सकता है किसी ना किसी को इसकी काफी जरूरत हो